नमस्ते छात्रों, आज हम लोक भारती हिंदी का अध्ययन करने वाले हैं। घनश्याम अग्रवाल। पाठ में हमने देखा कि लेखक का एक्सीडेंट हो गया है और उस एक्सीडेंट में लेखक की टांग टूट गई है। टांग टूटने के बाद उनको एक सार्वजनिक अस्पताल में दाखिल किया गया था और उनको देखने के लिए बहुत सारे लोग आ रहे थे। उसमें से सबसे पहले उनके ऑफिस के बड़े बाबू आ गए। लेखक सो गए थे, इसीलिए उन्होंने उनकी टांग दबाकर उनको जगा दिया। दूसरी थी सोनाबाई, उनकी मोहल्ले वाली। वो आई अपने चार बच्चों को साथ लेकर। उन चारों बच्चों ने लेखक को पूरे दो घंटे तक बहुत ही परेशान किया और जाते जाते सोनाबाई लेखक को कहने लगी कि फिर से तुमको मिलने के लिए मैं आऊँगी। अब आगे का देखते हैं। कुछ लोग तो औपचारिकता निभाने की हद कर देते हैं, विशेषकर वे रिश्तेदार जो दूसरे गांवों से मिलने आते हैं। ऐसे में एक दिन एक टैक्सी कमरे के सामने आकर रुकी। उसमें से निकलकर एक आदमी आते ही मेरी छाती पर सिर रखकर औंधा पड़ रोने लगा और कहने लगा, हाय, तुम्हें क्या हो गया? कार वालों का सत्यानाश हो। मैंने दिल में कहा कि मुझे जो हुआ सो हुआ, पर तू क्यों रोता है? तुझे क्या हुआ? वह बड़े देर मेरी छाती में मुंह गड़ाए रोता रहा। फिर रोना कुछ कम हुआ। उसने मेरी छाती से गर्दन हटाई और जब मुझसे आंखें मिलाई तो एकदम चुप हो गया। फिर धीरे से हंसते हुए बोला, माफ करना, मैं गलत कमरे में आ गया था। आजकल लोग ठीक से बताते भी नहीं। गुप्ता जी का कमरा शायद बगल में है। हे हे हे, अच्छा भाई, माफ करना, कहकर वह चला गया। अब वही रोने की आवाज़ मुझे पड़ोस के कमरे से सुनाई पड़ी। मुझे उस आदमी से अधिक गुस्सा अपनी पत्नी पर आया, क्योंकि उस प्रकार रोता देख पत्नी ने उसे मेरा रिश्तेदार या करीबी मित्र समझकर टैक्सी वाले को पैसे दे दिए थे। यहाँ पर लेखक ने बताया कि अगला जो आदमी उनको मिलने के लिए आया था वो टैक्सी में आया था और टैक्सी अस्पताल के सामने रुक गई और वो आदमी जो जोर जोर से भागकर अस्पताल में आ गया और आते ही छाती पर सर रखकर जोर जोर से रोने लगा और कहने लगा कि कार वाले का सत्यानाश हो, ऐसे कैसे हो गया, तो ठीक तो ठीक तो है ना, ऐसा वैसा कुछ वो बोल रहा था। लेकिन उसने लेखक का चेहरा भी नहीं देखा था। थोड़ी देर रोने के बाद उसने अपनी गर्दन उठाई और लेखक की तरफ देखा।
तो कहने लगा कि माफ़ करना, मुझे आपसे मिलने के लिए नहीं आना था, शायद मैं गलत कमरे में आ गया। ऐसा कहकर वो चला गया। लेकिन आ, ये सब हो, होने तक लेखक की जो पत्नी उधर बैठी थी उसको लगा कि लेखक को मिलने के लिए जो आदमी आया है और वो इतना ज़ोर ज़ोर से रो रहा है, लगता है उसका कोई खास दोस्त है या मित्र है, इसीलिए उस टैक्सी वाले के पैसे लेखक की पत्नी ने दे दिए थे। आगे देखते हैं, हमदर्दी जताने वालों में वे लोग जरूर आएँगे जिनकी हम सूरत भी नहीं देखना चाहते। हमारे शहर में एक कवि है, श्री लपकानंद। उनकी बेतुकी कविताओं से सारा शहर परेशान है। मैं अक्सर उन्हें दूर से देखते ही भाग खड़ा होता हूँ। जानता हूँ जब भी मिलेंगे दस बीस कविताएँ पिलाए बिना नहीं छोड़ेंगे। एक दिन बगल में छोला दबाए आ पहुँचे। आते ही कहने लगे, मैं तो पिछले चार पाँच दिनों से कवि सम्मेलनों में अति व्यस्त था। सच कहता हूँ, कसम से मैं आपके बारे में ही सोचता रहा। रात भर मुझे नींद नहीं आई और हाँ, रात को इसी संदर्भ में यह कविता बनाई। यह कहकर छोले में से डायरी निकाली और लगे सुनाने। असम की राजधानी है शिलांग, असम की राजधानी है शिलांग, मेरे दोस्त की टूट गई है टांग, मोटर वाले तेरे ही साइड थी रॉन्ग। यहाँ लेखक ने बताया है कि लेखक को मिलने के लिए आगे आने वाली व्यक्ति है एक कवि जिनका नाम है श्री लपकानंद। उनकी कविताएँ बेतुकी होती है, इसीलिए लोग अक्सर उनसे मिलने का टालते हैं या मिलना नहीं चाहते, क्योंकि जब भी कोई व्यक्ति उनसे मिलता है वो अपनी कविताएँ सुनाता है और वो अच्छी नहीं होती और या सुनने को अच्छी नहीं लगती, इसीलिए लोग उनसे बचते हैं या एक रास्ते से जब वो आता है तो दूसरे रास्ते से व्यक्ति चले जाते हैं। लेकिन अब लेखक अस्पताल में थे, वो कहीं जा नहीं सकते थे, इसीलिए अब लेखक को लगता है कि अब उनकी कविताएँ हमको सुननी ही पड़ेंगी। लपकानंद आते हैं और आते ही बोलते हैं कि मैं तीन चार दिनों से व्यस्त था, आपके बारे में ही सोच रहा सोच रहा था, मैं एक कवि सम्मेलन में गया था, ऐसा वैसा कुछ बोलते हैं और कहते हैं कि मैंने आपके ऊपर एक कविता बनाई है और कविता सुनाने लगते हैं कि असम की राजधानी है शिलांग, मेरे दोस्त की टूट गई है टांग, मोटर वाले तेरे ही साइड थी रॉन्ग। ऐसी बेतुकी कविता वो सुनाते हैं। आगे कविता सुनाकर वे मुझे ऐसे देख रहे थे मानो उनकी एक आँख पूछ रही हो, कहो कविता कैसी रही, और दूसरी आँख पूछ रही हो, बोल बेटा अब भी मुझसे भागेगा। मैंने जल्दी से चाय पिलाई और फिर कविताएँ सुनने का वादा कर बड़ी मुश्किल से विदा किया। यहाँ पर लेखक ने बताया है कि कविता सुनाने के बाद कवि का कहना था कि उसके बारे में, कविता के बारे में कुछ तो कहा जाए, कैसी है कविता, अच्छी है या बुरी है, ऐसा बोल रहे थे। और कवि को ऐसा लग रहा था कि अब कैसे भागेंगे वो, अब तो नहीं भाग सकते, टांग टूट गई है, अब तो मेरी कविताएँ उनको सुनाने ही पड़ेंगी। लेकिन लेखक ने उनको चाय पिलाई और चाय पिलाने के बाद उनको कहा कि आपकी कविताएँ मैं बाद में अवश्य सुनूँगा, ऐसे बोलकर उनको विदा कर दिया। अब मैं रोज ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि हे ईश्वर, अगर मुझे, अगर तुझे मेरी दूसरी भी, दूसरी टांग भी तोड़नी हो तो ज़रूर तोड़, मगर कृपा कर उस जगह तोड़ना जहाँ मेरा कोई भी परिचित न हो, क्योंकि बड़े बेदर्द होते हैं ये हमदर्दी जताने वाले। यहाँ पर लेखक का कहना है या लेखक कहना चाहते हैं कि मेरी एक टांग टूटने के बाद जो मुझसे मिलने के लिए आए उन्होंने किस तरह से मुझे परेशान किया। तो ईश्वर से वो कहते हैं कि मेरी दूसरी भी टांग तोड़ दो, लेकिन यह जहाँ ये उस स्थान पर तोड़ दो जहाँ पर मुझे मिलने के लिए ऐसे हमदर्दी जताने वाले एक भी आदमी वहाँ पर आना नहीं चाहिए। इस तरह से ये पा ये एक प्रकार का निबंध हास्य व्यंग के रूप में घनश्याम अग्रवाल जी ने प्रस्तुत किया है। और मरीज से मिलने के लिए जा, जाते समय किस तरह से जाना चाहिए और हम किस तरह से जाते हैं यह समझाने की कोशिश की है। दरअसल जब हम अस्पताल में मरीज से मिलने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर छोटे बच्चों को लेकर नहीं जाना चाहिए या वहाँ पर जाने के बाद ज़्यादा देर तक रुकना नहीं चाहिए, ज़ोर से बोलना नहीं चाहिए। ऐसे कुछ तो बहुत सारी सावधानियाँ होती है जो हमको बरतनी चाहती बरतनी चाहिए, लेकिन वो ऐसा हम नहीं करते। तो लेखक का कहना है कि जब भी हम अस्पताल में जाते हैं तो कुछ तो सावधानियाँ बरतनी चाहिए। यहाँ पर यह पाठ खत्म होता है। इसका स्वाध्याय हम देखेंगे। स्वाध्याय में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा प्रश्न हमने देखा है। पांचवें प्रश्न में हमने शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखना है। वह स्थान जहाँ अनेक प्रकार के पशु पक्षी रखे जाते हैं, यहाँ पर शब्द लिखना है, एक ही शब्द लिखना है। दूसरा है जहाँ मुफ्त मुफ्त में भोजन मिलता है, कहाँ पर भोजन मिलता है वह एक ही शब्द लिखना है। आगे का प्रश्न है शब्द बनाइए। यहाँ पर उपसर्ग युक्त शब्द और प्रत्यय युक्त शब्द लिखना है। शब्द दिया है दर्द, तो दर्द का उपसर्ग युक्त शब्द मतलब दर्द के पहले का शब्द।
कौन सा होता है? बेदर्द। इसी तरह दर्द के बाद आने वाला शब्द मतलब प्रत्ययुक्त शब्द। दर्द के बाद आने वाला शब्द दर्दनाक हो सकता है। आगे का शब्द दिया है निश्चित, तो आपको बताना है निश्चित का उपसर्ग युक्त शब्द मतलब निश्चित के पहले आने वाला शब्द, और निश्चित का प्रत्ययुक्त शब्द मतलब इसके बाद में आने वाला शब्द आपको लिखना है। इसी तरह से दस शब्द लिखने हैं आपको प्रत्ययुक्त और उसका उपसर्ग। इस तरह से दस शब्द लिखकर आपको स्वाध्याय पूरा करना है। धन्यवाद।